हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल ADP Unboxing. तो भाइयों, आज एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। ये रही हमारी आईवेल कंपनी की ग्राइंडर मशीन। तो इस बॉक्स को हम फटाफट से अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या हमें मिलता है। तो ज़्यादा देर न करते हुए हम मिलते हैं आपको वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, यहाँ पर बॉक्स के ऊपर सबसे पहले ibell angle grinder लिखा मिल जाता है और देखते हैं बॉक्स के इस साइड क्या लिखा है। तो यहाँ पर भी आईबेल, इसकी वोल्टेज है 220 से 230 वोल्ट पर आसानी से चल जाएगा। और इस मशीन की इनपुट पावर है 680 वाट, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और इसकी स्पीड जो है ग्यारह हज़ार आर पी एम, एक मिनट में ग्यारह हज़ार बार ये रोटेट करेगा। तो इसकी वारंटी है छः मंथ की। तो हम दोस्तों बॉक्स को जल्दी से खोलते हैं और देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या हमको मिलता है। तो सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं और यहाँ पर एक मिल जाता है वारंटी कार्ड और यहाँ पर कस्टमर केयर नंबर मिल जाता है और warranty, product warranty, product angle grinder A G दस सड़सठ और यहाँ पर सीरियल नंबर आपको देखने को मिल जाता है। तो इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं यहाँ पर हमको क्या मिलता है। तो यहाँ पर एक मैनुअल गाइड मिल जाती है, चाहो तो आप इसे पढ़ सकते हो। तो हम इसको अभी नहीं पढ़ेंगे, इसको रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर मिल जाता है एक सेफ्टी गार्ड, जो चिंगारी को बॉडी पर आने से बचाता है। तो इसको भी दिखाए दिखाएंगे किस तरह से लगता है। तो इसको रखते हैं साइड में। और यहाँ पर एक मिल जाता है हैंडल, अब इसको हम लगा के अभी दिखाते हैं कहाँ पर लगेगा। तो इसको रखते हैं साइड। और यहाँ पर एक साइन पेपर बिट मुझे मिल जाती है, जो कि इसमें फ्री में आती है, लकड़ी को ए साइन करने में मदद करती है। तो इसको रखते हैं साइड में। और ये रही हमारी आईबेल कंपनी की कैलेंडर मशीन। तो इसको हम पन्नी को हटाते हैं और आपको दिखाते हैं कुछ इस प्रकार का है ये। तो यहाँ पर आईबेल लिखा है रेड और ब्लैक कलर में, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है। तो यहाँ पर हैंडल यहाँ पर लगेगा। और यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर ऑन ऑफ करने की स्विच यहाँ पर दी है और इसको दिखाते हैं। यहाँ पर एक मिल जाती है चाबी, जो इस प्रकार के है, टाइट करने में मदद करती है। तो इसको यहाँ पर रख देते हैं। और दो मुझको इस तरह के छोटे-छोटे वार्सल मिल जाते हैं, जो अभी दिखाएंगे किस तरह से लगाए जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमको एक से डेढ़ मीटर की वायर मिल जाती है, जो कि ग्राइंडर मशीन को चलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और यहाँ पर इस साइड में एक ऊपर की साइड में एक बटन देखने को मिल जाती है जो होल्ड करके और इस यहाँ पर कसने का काम करते हैं। इसको होल्ड करके आप इसको रोक सकते हैं। तो दोस्तों इस साइन पेपर बिट को हम लगाने के लिए सबसे पहले छोटे-छोटे दो वार्सल रहते हैं, तो इसको हम इस तरह से लगाएंगे। यहाँ पर होल्ड कर कर रखे जाएगा, तो इसको हम इस तरह से लगा देते हैं। यहाँ पर होल्ड हो गया और हम इसको अब इस तरह से लगाएंगे। यहाँ पर अब ये रुक जाएगा और हम इसको इस तरह से यहाँ पर आसानी से कस देंगे। अब इसको कस रहे हैं तो यहाँ पर ये घूम रहा है, तो इस जो इस पीछे की साइड बटन है हम इसको होल्ड कर कर रखेंगे और इस रिंच की मदद से इसको हम टाइट कर देंगे। अब ये आसानी से टाइट हो जाएगा। अगर खोलना भी हो तो आप इस तरह से इसको खोल सकते हैं। इसको दबा, इसको दबा दीजिए और होल्ड हो गया। और अब इसको खोल दीजिए, आराम से खुल जाएगा। ये आसानी से खुल गया। तो दोस्तों हम सबसे पहले आपको सेफ्टी गार्ड लगाने का तरीका बताते हैं किस तरह से लगता है। तो यहाँ पर इस कुछ इस प्रकार का लगेगा। यहाँ पर इस तरह से आप लगा दीजिए और ये होल्ड हो गया। और इसको हम पेचकस की मदद से इसको यहाँ पर स्क्रू को टाइट कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरह से हम इसको टाइट कर देंगे। ये हमारा सेफ्टी गार्ड लग गया है जो कि चिंगारी आने से बॉडी पर रोकती है। और यहाँ पर अब ये इस वार्सल को हम इस तरह से लगाएंगे। यहाँ इसमें यहाँ पर ये आसानी से लग गया। और हम इस साइन पेपर को इस तरह से लगाएंगे और इस वाले को यहाँ पर इस तरह से कस देंगे। अब इसको कस रहे हैं तो ये घूम रहा है, तो यहाँ पर इस रेड कलर की बटन जो है यहाँ पर इस तरह से होल्ड करेंगे और ये आसानी से अब रुक जाएगा। अभी हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर ये रुक गया है। अब इसको हम इस रिंच की मदद से इसको हम टाइट कर देंगे, ये आसानी से टाइट हो जाएगा। और यहाँ पर जो छेद है यहाँ पर हम इस हैंडल को यहाँ पर आसानी से लगा देंगे और इस प्रकार से कुछ यहाँ पर ये कस जाएगा आसानी से। तो ये हमारा हैंडल कस गया है। और अब देखिए, और एक हाथ से पकड़कर आप इसको आसानी से चला सकते हैं। एक से डेढ़ किलो का वेट है इसका। और यहाँ पर ऑन ऑफ करने की यहाँ पर बटन यहाँ पर मिल जाती है आपको। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी और दिन नई unboxing में।